प्रियांशू रेडिमेट गार्मेंट्स की दुकान चलाता है वहाँ 6-10-2012 को प्रियांशू की दुकान पर कपड़े खरीदने आए भोले पुत्र नरेश, शरवन पुत्र जगना, छोटे उफ महाकाल पुत्र अग्यात खरीद कर चले गए 13-10-2020 को ये व्यक्ती लगबग 3.30 मिनट पर कपड़े वापस करने आए कपड़ा व्यापारी प्रांच ने जब कपड़े वापसी करने से मना किया तो उन्होंने व्यापारी को मारना पीटना शुरू कर दिया व्यापारी के शोर मचाने पर आसपास के लोगी खटा हुए दबंग लोग व्यापारी के सिर पर वार करकर भाग गए जिससे व्यापारी का सर फुट गया व्यकून से लत्पत हो गया जाते जाते व्यापारी को जान से मारने की धमकी दे गए प्रन्तु तुरंत अपनी रिपोर्ड लिख्वाने थाने नजववाद पहुचा, महा से मेडिकल के लिए भीश दिया गया है बापिस करने आए भाई ने जो है उसे बोला है गाली का लोच मत कर तो बहे मार पीट के उतर आहे जब मैंने हरकम सुना पे भाग के दुकान पर पहुंचा तो बहे भाई को मार रहे थे जैसे मैं एक गया तो होटल है बराबर में दुकान बहांसे खुर्चा उठाया और अच्छा यह कब कमा मलाई जी यह जी सारतीन से चार मजे के बीच आप भाई इनके अच्छा तो और क्या पहले से रंजी सबाजी चल ले थी सर कुछ नहीं था अच्छा कस्टुमर थे वे आपका सुबनाम क्या है अच्छा रानु कुमार जी और यह बताइए आप के जो इनके खोन पर लत्पत हो रही चोट कहां कहीं इनके सर में आई है यहां पर टांके आए हैं और तो यह उगली फटी हुई है और यह वाली है कौन सा होस्पिटल पहुचे आप में है सर हम पिछे गुवर्मेंट होस्पिटल में रहे थे वहां से हमें जो है विजनौर के लिए राफर कर दिया है जी ठीक है और क्या पहले सा नंजीत वाजी चल ले थी सर कुछ नहीं था अच्छा कंस्टुमर थे वे साथ आट जिन पहले कपड़ा लेकर लेकर आज बा पहले के सर्मे यहां पर टांक कि आए हैं काफी गहरी चोट है सार हटी रामेज भी है और हाट में चोट है ये ये विजनौर के लिए राफर कर दिया है